चलिए, तो आप लोगों का कैसे वेलकम करूँ, जैसे ऑनलाइन करता हूँ वैसे ही। कितनी खुश हो रही है नुसरत, कह रही है कि आज तो ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों पढ़ने का मौका मिल रहा है। चलो, आप सभी का स्वागत है हमारी आज की क्लास में, शुभकामनाओं सहित। और एक मेरा आप सब लोगों के लिए एक संदेश है कि अगर जिंदगी में कुछ पाना हो तो तरीके बदलो, इरादे नहीं। इसका मतलब सिर्फ इसीलिए है क्योंकि आज जो हम क्लास डिस्कस कर रहे हैं, इस क्लास में बेसिकली हमें अप्रोच पे ही बात करनी है। कई बार आपको लगता होगा कि एग्जाम क्लियर नहीं हो रहा है या फिर हमसे हो नहीं पा रहा है या हमारी प्रॉब्लम्स हो रही हैं, कैसे टैकल करें, जो अभी मेरी आपसे बात भी हो रही थी। तो बेसिकली मैंने इस क्लास को इसीलिए डिजाइन करा है कि आपने जो भी मेहनत कर रहे हो, किसी की मेहनत कम नहीं होती है, सिर्फ इंपॉर्टेंट ये है कि हम अपनी मेहनत को किस तरीके से रिफाइन कर रहे हैं, कैसे उसको सही दिशा दे रहे हैं। तो आप लोगों के लिए स्ट्रेटेजी बहुत काम आएगी। इसमें हमने कुछ तरीके बनाए हैं जो मैंने डिसाइड किया है कि कैसे आप एक अच्छी तैयारी को अपनी जांच सकते हो, कैसे तैयारी को आयाम दे सकते हो। तो जिंदगी में हमें पाना तो है ही, क्या बनना है हम लोगों को? अधिकारी? क्या ऋतिक, क्या बनना चाहते हो? कौन सा अधिकारी? जो मिल जाए। <laughs> तो जिंदगी में हमने देखो लक्ष्य तो निर्धारित कर रखा है, बस हमें हमें क्या चीजें हैं, तरीके बदलने हैं। और आज हम इसी तरीके पे बात करेंगे। इरादे तो बदलने की अब इच्छा है नहीं, आप लोग पैसे दे भी चुके हो ना, तो अब इरादे नहीं बदल सकते। चलिए, तो ये है cracknow prelims परफॉर्मेंस ट्रैकर। क्या है? cracknow हमारा ब्रांड है, प्रीलिम्स परफॉर्मेंस ट्रैकर है। इसका नाम ही इसलिए मैंने रखा है कि आप अपनी परफॉर्मेंस को कैसे ट्रैक कर सकते हैं इसको यूज करके। सारे लोग ध्यान से देखिएगा ऋतिक। देखिए इसमें बेसिकली करना क्या है, इसका यूज कैसे करना है, हम इस पे बात करेंगे आज। ये बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। और अगर आपने एग्जाम को क्वालिफाई करना है, टेस्ट सीरीज आप कर रहे हो, बहुत अच्छी बात है। टेस्ट सीरीज कहीं भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, ये जरूरी नहीं है कि हमारे यहीं करो, क्योंकि ये क्लास तो जो है यूट्यूब पे भी जाएगी तो सब लोग कहेंगे कि अपने बच्चों के लिए, तो ऐसा नहीं है। आप जहां भी टेस्ट सीरीज कर रहे हैं ये सबके लिए यूजफुल हो सकता है प्रीलिम्स परफॉर्मेंस ट्रैकर। और इसको यूज कैसे करना है ये मैं आपको बताऊंगा सब लोगों को। आप लोगों के जो यहाँ बैठे हो, आपके जो भी डाउट्स होंगे आप पूछते रहना। ये मत सोचना कि क्लास अगर ऑनलाइन जाएगी तो आप नहीं पूछ सकते, आप इंपॉर्टेंट हैं तो आप क्वेश्चन करना, ठीक है। तो cracknow prelims performance performance tracker, ये मैं आपको इसकी पीडीएफ दूंगा, तो इसको बनाने की जरूरत नहीं है। क्या करना है वो समझ लो सब लोग। देखो जैसे मान लीजिए आप लोग दे रहे हैं फुल लेंथ टेस्ट, क्या दे रहे हैं भाई? आप तो बोलते भी नहीं हो, क्लास नहीं करी क्या किसी ने पहले?
फुल लेंथ टेस्ट आपने सब्जेक्टिव पहले दिए हैं, ठीक है? तो सब्जेक्टिव टेस्ट हम इसमें नहीं डाल रहे हैं फ़िलहाल के लिए, क्योंकि हो चुके हैं। लेकिन आपने जब भी ये बनाना है तो दो तरीके से बनाना है, दो बनेंगे बेसिकली, एक होगा सब्जेक्टिव, एक होगा फुल लेंथ, ठीक है? आपने ये दो ट्रैकर बनाए, दो चार्ट बनाने हैं बेसिकली। क्या बनाना है? ये चार्ट बनाना है। चार्ट पेपर ले लीजिएगा एक बड़ा पांच रुपए वाला, इतना खर्चा तो मुझे लगता है कर ही सकते हो। हाँ, जब इतना खर्चा हो गया तो एक चिप्स का पैकेट तो ले ही ले मालिक। हाँ, तो सब्जेक्टिव और फुल लेंथ दो चार्ट पेपर बनेंगे। चार्ट पेपर पे आप एक एक लिखेंगे टेस्ट नंबर, एक जगह time taken, question attempt, question left, first and second go, question 50 50, 75 25, test score और लास्ट टेस्ट स्कोर। अब आपको लग रहा होगा ये है क्या, ये मैं आपका क्लैरिफाई कर देता हूं। मान लीजिए हम सपोज करते हैं सब्जेक्टिव टेस्ट हम पहले सब लोग देते हैं, उसके बाद फुल लेंथ देते हैं। तो आपने सब्जेक्टिव टेस्ट हमारे यहाँ cracknow पे कितने दे दिए? दस दे दिए ना, ठीक है। तो आपने दस टेस्ट दिए हैं और हम सोच रहे हैं कि हम पहले वाले टेस्ट का ही ट्रैकर बना रहे हैं, ठीक है। तो टेस्ट नंबर वन हुआ। जब आप टेस्ट नंबर वन दे रहे हो, जैसे आप यहाँ ऑफलाइन में आके देते हो तो आपके पास डिफाइंड टाइम होता है दो घंटे का, लेकिन आप अगर अपने घर पे दे रहे हो खरीद के मार्केट से, तो वहां तो आप कोई देख नहीं रहा आपको, तो आपने खुद स्टॉप वॉच लगाना होता है और टाइम कितना लिख रहे दे रहे हो उसमें। मान लीजिए आप घर से भी कोई खरीद के फिर से टेस्ट दे रहे हो तो आप इसमें टाइम नोट करेंगे। मान लीजिए आपने दो घंटे का टेस्ट पेपर था, है ना, आपने दे दिया वन आवर थर्टी मिनट में, तो यहां नोट करेंगे टेस्ट नंबर वन की टाइमिंग। ये आपकी टेबल के सामने होगा ट्रैकर सब लोगों की, तो यहां आप नोट करेंगे आपने कितने टाइम में उस टेस्ट पेपर को दिया है। उसके बाद क्वेश्चन अटेम्प्ट, कितने क्वेश्चन होते हैं भाई bpsc में? 150 क्वेश्चन होते हैं। महान लोग पहले हुआ करते थे जब जो है नेगेटिव मार्किंग नहीं थी कि 150 में से 150 कर दिए, अब ये नहीं कर पाओगे। तो मान लीजिए आपने 120, 130 क्वेश्चन अटेम्प्ट किए, तो जितने क्वेश्चन अटेम्प्ट किए यहाँ नोट करेंगे आप, ठीक है। डेढ़ सौ में से 120, 130, 120 से कम करोगे तो फिर लटकने की संभावना है। तो मोस्ट प्रॉब्ली मैं मानता हूं कि 120 एंड 130, वो मैं बताऊंगा ये भी कैसे निर्धारित करना है, हम इसी ट्रैकर से पता कर लेंगे। फिर आता है क्वेश्चन लेफ्ट। अगर आपने 130 किए हैं तो आपने छोड़ कितने दिए भाई? 20 क्वेश्चन छोड़ दिए। 120 किए हैं तो 30 क्वेश्चन छोड़ दिए। वो नोट करना है, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उसके बाद ये फर्स्ट एंड सेकंड गो क्या है, ये आप शायद नहीं समझ पा रहे होगे। फर्स्ट एंड सेकंड गो का मतलब होता है कि जब हम पेपर को सॉल्व करने का प्रयास करते हैं तो सबसे पहला काम हमारा होता है कि भाई जो आ रहा है उसको अटेम्प्ट करते हैं।
यही होता है ना कि एक तरफ से ईगो में लग जाते हो, बोले बनेगा कैसे नहीं, करके दिखाऊंगा इसको, तो ऐसा तो नहीं करते हम फाइनल पेपर में। हम देखते हैं कि जो इजीली सॉल्व हो रहा है क्वेश्चन पेपर उनको सॉल्व करते हैं, बाकी जो नहीं हो रहा है उसको दोबारा में देखेंगे। तो फर्स्ट गो का मतलब यही है कि आपने जो पहली बार में अटेम्प्ट करा और उसमें फिर मार्क कर दिया कि इसको दोबारा देखेंगे, वो होता है सेकंड गो। तो आपने यहाँ पे ये नोट करना है कि मान लीजिए अगर आपने क्वेश्चन सॉल्व किए हैं 130, तो 130 में फर्स्ट पहले गो में कितने क्वेश्चन किए हैं, मान लीजिए 90, मान लीजिए 80, मान लीजिए 70, वो निर्धारित करता है कि आपकी तैयारी का स्तर क्या है और पेपर का भी स्तर क्या है। तो 90 आपने वन गो में करे और 40 आपने सेकंड गो में करे, क्योंकि आपको ऐसा लगा एग्जाम हॉल में बैठने के बाद कि भाई 90 पे तो बात बनेगी नहीं, या रिस्क ले ही लेता हूं या रिस्क ले ही लेती हूं, हैं, और जय महाकाल और वन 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 भर दिया गोला। <laughs> तो वो सेकंड गो है। उसके बाद आता है क्वेश्चन 50-50। ये क्या है भाई? क्वेश्चन 50-50 का मतलब यहाँ पे है कि आपने वन गो कर लिया है, उसके बाद आप जो है आ गए हो इस टू गो में। तो अगर ये आपको आ रहा होता पूरी तरीके से तो आप इसे वन गो में ही करते। ये आपको कुछ डाउट था इसलिए आपने छोड़ा है कि इसको सेकंड टाइम में हम देखेंगे। तो इसका मतलब या तो आप इसमें डाउट में हो कि दो आ रहे हैं दो नहीं आ रहे हैं, या आपको लग रहा है कि ये है वन लाइनर है, सपोज अगर वन लाइनर है तो आपको लगेगा यार फिफ्टी फिफ्टी है, सही भी हो सकता है गलत भी हो सकता है। या अगर क्योंकि अब bpsc में आने लग गया है स्टेटमेंट तो आपको लगेगा या तो ये है या तो ये है, या दो आ रहे हैं दो नहीं आ रहे हैं, तो वो कहलाता है फिफ्टी फिफ्टी। मान लीजिए आपने इस 40 में से फिफ्टी फिफ्टी वाला जो मामला था वो थे 20, ठीक है। अब आपको लग रहा है कि आपने कितने किए, 90 और 20 किए हैं, तो 110 हो रहे हैं। अब आपको क्या है भाई कि ये 75 25, ये कौन सा है? ये है कि कर हर मैदान फतेह है, वो बंदिया। ये वो वाला है जिसमें आपको तीन नहीं पता होते, एक पता होता है कि ये तो नहीं है। ऐसा होता है ना कि आपने कोई क्वेश्चन पढ़ा, उसमें ये लगेगा आपको कि भाई एक ऑप्शन तो मैं श्योर हूं कि ये नहीं है, बाकी तीन मुझे पता नहीं है, वो होता है 75 25। दैट मींस 25 आपने एलिमिनेट कर दिया, आप जो आप चांस ले रहे हो 75% पे चांस है। 50 50 का मतलब क्या है, आप 50% रिस्क ले रहे हो। 75% का मतलब क्या है, आप 75% रिस्क ले रहे हो, ठीक है। अब आप 100% श्योर हो कि prelims एग्जामिनेशन क्वालिफाई कर लो, ये नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है अगर आप अपने ही लेवल के एग्जाम में बैठ रहे हो। दैट मीन्स अगर आप यूपीएससी के हो, आप यूपीएससी और स्टेट पीसीएस दे रहे हो, तो आपको पता होगा कि सो श्योरिटी के साथ आप एग्जाम में नहीं जा सकते, क्योंकि सबकी वो क्षमता नहीं होती, वो मैं भी अभी बात करूंगा।
तो मान लीजिए आपने इसमें भी जो है और प्रयत्न किया, ट्वेंटी क्वेश्चन आपने ये सॉल्व कर दिए। हालाँकि मैं इसको बिल्कुल कट करूँगा कि ये करना नहीं है हम लोगों ने, ये इसीलिए मैंने रखा है। अब क्या आता है भाई, निगेटिव मार्किंग है वन थर्ड की, तो आपको एक मार्क्स मिल जाता है और आपने गलत किया तो जीरो पॉइंट थ्री थ्री चले भी जाता है। तो टेस्ट स्कोर में आप इसको दो भागों में बांटेंगे, पॉजिटिव और नेगेटिव और टोटल। तो आपका टोटल स्कोर कितना है वो देखेंगे। पॉजिटिव मान लीजिए आपने कितने क्वेश्चन सॉल्व किए हैं स्टार्टिंग में, वन थर्टी। आप यहाँ वन थर्टी में से मान लीजिए आपने नाइंटी सही किए, फोर्टी नेगेटिव किए। ऑन एन एवरेज बच्चे का यही रहता है हिसाब किताब, है ना, और यही दिक्कत होती है। नब्बे आपने सही किए, अगर ये चालीस गलत नहीं हुए होते तो आप कट ऑफ में होते, लेकिन ये वाला जो है ये खा जाएगा आपके इधर से। कितने मार्क्स खा गया? तेरह, तेरह। तो तेरह की वजह से आप कहां पहुंच गए? सेवेंटी सेवन या, या एट्टी सेवन कैसे? नाइन्टी में से तेरह, तो सेवेंटी सेवन पे आप पहुंच गए। That means आप कट ऑफ से बाहर हो गए। कोई पूछेगा भाई क्या रहा, बोले तीन नंबर से लटक गए बाबू। तो आप असल में आप तीन नंबर से नहीं लटके थे, आप गलत ज्यादा करके आए थे, प्रॉब्लम यहां हो गई। अगर हम इन गलत को मिनिमाइज कर दें, हम ये समझ लें कि हमें कौन से क्वेश्चन को अटेम्प्ट नहीं करना है, तो जीवन आसान है फिर। और जीवन आसान करने के लिए ही हम आज ये ट्रैकर पे काम कर रहे हैं। फिर आप यहां लिखेंगे लास्ट टेस्ट स्कोर। सपोज आपने टेस्ट नंबर वन से ट्रैकर बनाया तो लास्ट टेस्ट स्कोर यहां होगा नहीं, नल आएगा, जीरो आएगा। बट आप जब टेस्ट टू करेंगे तो यहां लास्ट का स्कोर लिखेंगे, और ये किस लिए होगा, ताकि आप पिछले टेस्ट की तुलना में कितना बेहतर कर पाए वो आप ट्रैक कर पाए। चीजें समझ आई क्या है? अब मैं समझाता हूं इसका मतलब क्या है, यूज क्या है, कैसे आप यूज करेंगे। अभी तो मैंने बेसिक आपको समझाया कि ऊपर जो लिखा है इसका मतलब क्या है। अब हम बात करते हैं इस पे। चलिए, समझ में आ रहा है ना सब लोगों को? नींद वींद तो नहीं आ रही है? आरती, इंटरेस्टिंग लग रहा है कुछ? अच्छा, क्या समझ आया फिर बताओ। <laughs> हाँ बोले ये मिल गया, यही खोज रही थी। है अभी अभी ये शुरुआत है, जब हम आगे इस पूरी स्लाइड्स को पढ़ेंगे ना, मैं ये गारंटी करके भेजूंगा आज आप लोगों को कि मास्टर अब आप मिलना मत मिलना, हम तो जो है अपना prelims खुद क्वालिफाई कर लेंगे, तो वो स्थिति होगी। चलिए बात करते हैं, टेस्ट नंबर वन पे आते हैं। टेस्ट नंबर वन आज आपने किसका दिया है भाई? बायोलॉजी।
सपोज हम बायोलॉजी से ही शुरुआत कर रहे हैं, ठीक है, तो बायोलॉजी में आपने टाइम कितना लिया, हम मान लेते हैं एक घंटा तीस मिनट ही लिए हैं। उसके बाद क्वेश्चन अटेम्प्ट कितने किए, ये इसलिए इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि आप मान लो 120 क्वेश्चन आपने अटेम्प्ट किए तो 30 छोड़े जो हैं, ये 30 क्यों छोड़े हैं? आप सबसे पहले यहाँ आएँगे जब आप इस ट्रैकर को यूज करेंगे। कौन बज रहा है किसी का? तो आप ये देखेंगे कि ये 30 जो छोड़े हैं आपने, ये कौन से क्वेश्चन छोड़े हैं। सबसे पहला काम इस ट्रैकर का यहाँ से शुरू होता है। ये हो गया भाई, टाइम टेकन पे मैं बाद में बताऊँगा ये क्या है इसका, ये बाद का काम है। सबसे पहला काम आपने क्वेश्चन अटेम्प्ट कितने किए, इसका कोई यूज नहीं है। सबसे इंपॉर्टेंट ये है, ट्रैकर का काम है आपने कितने क्वेश्चंस को छोड़ा है, इसको आप एनालाइज करेंगे, कौन से क्वेश्चन छूटे हैं, किस टॉपिक से छूटे हैं, अगर फुल लेंथ में आप कर रहे हैं तो किस सब्जेक्ट से छूटे हैं, छूटने की वजह क्या है, क्या उन पे काम कर सकते हैं हम लोग और अच्छा कर सकते हैं क्या उसमें, कौन से सब्जेक्ट ऐसे हैं। जैसे बिहार की अगर मैं बात करूँ, अगर इस तीस में से आपने साइंस का क्वेश्चन छोड़ा है, आपने हिस्ट्री का क्वेश्चन छोड़ा है, आपने करंट अफेयर का क्वेश्चन छोड़ा है, तो वहाँ लिख लेना कि मैंने prelims सिलेक्शन छोड़ा है। समझ में आई बात? बिहार में अगर आप साइंस, हिस्ट्री और करंट अफेयर के क्वेश्चन prelims में छोड़ रहे हो तो अपना सिलेक्शन छोड़ रहे हो। ये बात लिख के जाना यहाँ से कि कुमार पंकज ने बोल दिया था पहले ही। तो आपने ये ट्रैकर में भी देखना है जब आप लगातार प्रिपेयर कर रहे हो कि इसमें से ये तीन तो नहीं छूट रहे, और छूट रहे हैं तो क्यों छूट रहे हैं, और क्यों छूट रहे हैं तो हम कितनी जल्दी उसको कवर अप कर सकते हैं। यूपी वालों के लिए भी सेम है, यूपी वाले भी बैठे हैं ना इधर, तो ये ट्रैकर है, आप लोग समझ रहे हो ना, मैं बताऊँगा बाकी डिटेल में कि आपने ये देखना है जैसे यूपी में कौन-कौन से सब्जेक्ट आते हैं, कितने इंपॉर्टेंट हैं वो सब्जेक्ट्स, कितना उनका वेटेज है एग्जाम में, मैं बात करूँगा वेटेज पे। तो अगर वो छूट रहे हैं तो क्यों छूट रहे हैं, हमें इनको मिनिमाइज करना है। सबसे इंपॉर्टेंट बात यह कि ये तीस नहीं होने चाहिए, ये मैक्सिमम होने चाहिए टेन टू फिफ्टीन। और ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि अगर ऑन एन एवरेज पेपर है तो पाँच क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो होते हैं बना के दिखाओ, जो मास्टर रखता है अपना जो है विद्वत्ता झाड़ने के लिए कि भाई बच्चा करके दिखाए, मैं भी तो पढ़ा हूँ, पीएचडी करा है मैंने, प्रोफेसर हूँ। तो पाँच क्वेश्चन ऐसे होते हैं, दस क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो आपको पिक नहीं होंगे, रैंडम होते हैं वो क्वेश्चंस, है ना, मिसलेनियस काइंड ऑफ क्वेश्चंस, तो उनको आप पकड़ भी नहीं सकते हो, जो एकदम नया होगा तो छोड़ दे सकते हैं, उससे कोई ईगो क्लैश हमको नहीं करना है कि नहीं भाई मैं तो बना के दिखाऊँगा दिखाऊँगी, मेरे तो जो है ये आत्मा पे कुठाराघात है, तो वैसा कुछ नहीं है, 10-15 छोड़ सकते हैं। 30 छोड़ना खतरनाक इसलिए भी हो जाएगा क्योंकि अगर आप 120 सिर्फ अटेम्प्ट करेंगे तो इस ट्रैकर से हमें यह भी पता चलेगा कि हमारी जो है परफॉर्मेंस क्या है। मतलब मान लीजिए आपने 10 क्वेश्चन जो है अटेम्प्ट किए, जैसे ये वाला है ना, हम क्वेश्चन अटेम्प्ट कितने कर रहे हैं, इसमें हम क्या देख रहे हैं फिर कि हमने क्वेश्चन गलत कितने किए हैं। एक था ना हमारे पास ऑप्शन रॉन्ग का, नहीं बनाया है क्या? अच्छा छूट गया, ठीक है, वो आगे मैंने स्ट्रेटेजी में दिया हुआ है। पर तो आप जब इसमें क्वेश्चन अटेम्प्ट देखेंगे तो इसमें राइट एंड रॉन्ग ये है तो यार यहाँ मैंने बताया था ना आपको टेस्ट स्कोर पॉजिटिव नेगेटिव, हाँ तो इसमें पॉजिटिव नेगेटिव में आप ये देखेंगे कि आपने नेगेटिव जो किए हैं वो कितने हैं, तो ये पता चलेगा आपको कि मान लीजिए आपने 120 क्वेश्चन किए हैं, 120 क्वेश्चन में आपके पॉजिटिव कितने नेगेटिव कितने, तो हम इसको ऐसे समझते हैं कि मान लीजिए 10 क्वेश्चन आप कर रहे हो जो 100 से और वाले क्वेश्चन है, फिर से सुनना, ये वन गो वाले क्वेश्चंस में से बात कर रहा हूं मैं फिलहाल, वन गो में आपने 10 किए तो आप जब घर आके ट्रैक करोगे तो आपको पता चलेगा 2-3 तो ब्लंडर कर दिया है, कोई क्वेश्चन गलत पढ़ा था, किसी में लिखा था असत्य, आपने सत्य समझ के क्वेश्चन किया, वो कहलाते हैं ब्लंडर या सिली मिस्टेक्स। तो आप अगर 10 कर रहे हैं तो मैं डैम श्योर हूं कि कोई भी बच्चा 8 से ज्यादा सही नहीं कर सकता इसमें भी। समझ रहे हैं आप मैं क्या कह रहा हूं? 100 अगर आप करके आ रहे हैं तो 80 ही आपके सही होंगे, 20 गलत होंगे ही होंगे, क्योंकि ये नॉर्मल ह्यूमन एरर होता है और ये पेपर का प्रेशर भी होता है। 80 आप कर रहे हैं तो आप ब्रिलियंट स्टूडेंट हैं। 70 तक जो है सही स्टूडेंट होते हैं, जो मतलब एक एवरेज जो अच्छा स्टूडेंट है वो 70 करता है 100 में से, फिर उससे नीचे कैटेगरी जाती है। और मैंने ऐसा भी देखा है कि 100 में से 40 भी सही करते हैं बच्चे, बट उन पे काम करने की जरूरत है। ऑन एन एवरेज आप अच्छे से काम करते हो तो 100 में से 70 आप सही कर सकते हैं और उसमें काम हो जाता है। बात समझ में आई मैं क्या कह रहा हूं? अब मान लो आपने 100 में आपने 120 क्वेश्चन सही किए या आपने 100 किए, भाई पहले 100 पे देख लेते हैं, 100 में से आपकी एक्यूरेसी कितनी है? 70 की है, तो आपने 30 तो यहीं गलत कर रखे हैं, ठीक है। अब 70 में से आप 10 और घटाओगे तो 60 रह गए हो 100 में से, 20 में से आप फिर कितने गलत करने वाले हो आगे? 6, तो यहां कितने बचे? 14, तो 6 और 1 7 और 4 74, इसके भी घटाओ तो 74 पे आपका सिलेक्शन होगा क्या? नहीं होगा। तो 120 पे आप सेफ नहीं हो। बात समझ में आई? अगर आपकी एक्यूरेसी 100 में से 70 की है तो आप 100 में से 80-90 की एक्यूरेसी लाते हो तो आप कट ऑफ में आ जाओगे if you are in women category in Bihar, क्योंकि वहां रिजर्वेशन है। बट हमें रिजर्वेशन वाले सेगमेंट में नहीं जाना है, हमें बेस्ट रहना है, ऊपर क्रीमी लेयर में रह के prelims क्वालिफाई करना है ताकि मेंस में हमको ज्यादा समय ना लगे। बात समझ में आ रही है? तो आप 120 पे तो नहीं रुक सकते हैं फिर, तब आपने क्या करना होगा, यहां पहुंचना होगा 135।
ठीक, ऑन एन एवरेज, एक से ऊपर जाना भी नहीं है, करना भी मत। 130, 135, 125, 130। अगर आप यहाँ जा रहे हो और एक्यूरेसी को आप 70 से 80 ला रहे हो तो हमारा काम हो जाता है फिर। अब आप देखिए कैसे, 130 यानी हम 100 में से 80 यानी 80 किए आपने, ठीक है। फिर कितने बचे? 30। 30 में से आप कितने कर रहे हो? 24, ठीक है। और 5 और बचे हैं, 5 में से आप कितने कर रहे हो? मान लीजिए 2 ही कर रहे हैं, तो 26 हो गए, यानी 80 20 100 और 106। अब आपने गलत कितने किए 106 में से? कितने गलत किए? 29, तो 10 जाएँगे, तो आप 96 पे आ गए। 96, वन थर्ड की नेगेटिव मार्किंग में बिहार में कोई भी करके आ जाना, लड़का या लड़की, prelims क्वालिफाई हो जाएगा, दावा करता हूँ मैं इस बात का। और 5 नंबर ऊपर रहोगे। आई बात समझ में? स्ट्रेटेजी क्या है? अब ये होगा कैसे? ये तो आ गया, बोला गणित तो सही बैठ गया, 96 हो रहा है ना, पर यहाँ तक पहुँचने के लिए मेहनत थोड़ी ज्यादा है दोस्तों। काम मैं करवाऊँगा, सारा हेल्प आउट मैं करूँगा। अब से मैं आपकी हर वीक परफॉर्मेंस ट्रैक करूँगा, आपके ट्रैकर देखूँगा, आप नोटबुक लेके आएँगे, जो नोटबुक नहीं लेके आएगा वो बाहर बैठ के पेपर देगा, चटाई डलवा के बिठाऊँगा उसको, ठीक है। चलिए बात करते हैं अब हर सारी चीज पे। समझ में आ गया ट्रैकर क्या है? आ रहा है ना मैम? आपका नाम? तनु मैम। आप, आप तो पहले आ चुकी है ना एक बार। हाँ, आपका फोन आया था सालों पहले, याद है मुझे, हैं? सर फीस कम कर लीजिए। <laughs> याद आ गया मुझे। आपसे वैसे मुलाकात नहीं हुई, कॉल पे ही बात हुई है ना। आप आई थी उस दिन तो मेरी बात नहीं हुई थी, है ना। चलिए आइए, तो अब देखते हैं टेस्ट नंबर 1 किया आपने, टाइम टेकन मान लीजिए 120 यानी 1 घंटा 20 मिनट। वैसे मैं कहूँगा भाई पूरा 2 आवर लो यहाँ पे, कोई आपको समय बचा के कहीं ले तो जाना नहीं। कहाँ की बात कर रहा हूँ मैं, एग्जाम हॉल की नहीं, वहाँ तो छोड़ेगा नहीं आपको एग्जामिनर। मैं यहाँ की बात कर रहा हूँ, यहाँ भी आप 2 घंटे में पेपर दीजिए, है ना, क्योंकि 2 घंटे में आप पेपर करेंगे तो एनालिटिकल पावर आपकी जनरेट होंगी। मैंने देखा है आधा डेढ़ घंटे में ऋतिक पेपर दे के नीचे घूम रहा था, चाय पीने गया था 12 बजे से ना, तो मैं आया हूँ 1:40 पे, तो आप 20 मिनट पहले गए हो बाबू, तो 20 मिनट बचा के आपने जो चाय पी है ना, 2 क्वेश्चन सॉल्व करने की क्षमता खो दी। तो पूरा टाइम यूटिलाइज करो, चाय पी लेना बाद में। आप अगर बैठेंगे किसी क्वेश्चन को जो नहीं सॉल्व हो रहा है, अगर उस पर आप एक्स्ट्रा 2-4 मिनट देते हैं तो नया तरीका जनरेट होता है कि भाई ये ऐसे भी हो सकता है। आप किसी क्वेश्चन में मगज मार के तो देखिए, ऐसे नहीं मारना है, समझना है उसको, ठीक है। तो समय दिया करो, 2 घंटे देना है प्रॉपर। क्वेश्चन अटेम्प्ट कितने किए हैं वो आपने नोट करने हैं। अगर यहाँ 120 कर रहे हो, चूँकि इसमें से पॉजिटिव नेगेटिव देखना है हमने, इसका भी काम खत्म नहीं हुआ है, अभी और बताऊँगा, क्योंकि आपने बढ़ाना है ना खुद को, वो 80 भी पहुँचना है ना उधर, तो वो कैसे होगा वो बताऊँगा। क्वेश्चन लेफ्ट कितने हैं इसको मिनिमाइज करना है, 120 किए हैं तो 30 है। मिनिमाइज आप कैसे करेंगे भाई?
मिनिमाइज आप करेंगे ये देख के कि आप उस सेगमेंट का पेपर तो नहीं, क्वेश्चन तो नहीं छोड़ रहे हो जो आपका फेवरेट टॉपिक है। अगर फेवरेट टॉपिक का क्वेश्चन आपसे छूट रहा है तो that means कि आपकी प्रॉब्लम है, प्रिपरेशन का स्तर में गड़बड़ है। तो आप टॉपिक डिफाइन कीजिए, भाई किस टॉपिक में दिक्कत हो रही है, उस टॉपिक को फिर से पढ़िए, फिर से उस पर टेस्ट पेपर लगाइए, बेहतर करिए। ठीक है, आते हैं फर्स्ट एंड सेकंड गो में। फर्स्ट गो में आपको, आपने 70 किए हैं, मेक श्योर कि 70 में आपसे सिली मिस्टेक्स नहीं हो। सिली मिस्टेक्स को आपने नल करना है, इग्नोर करना है। आप फर्स्ट गो में हमेशा एग्जाम हॉल में एक घंटे से ज्यादा का समय लेंगे। एक घंटा बीस मिनट ले लो कोई दिक्कत नहीं है, एक घंटा तीस मिनट ले लो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन फर्स्ट गो फर्स्ट गो ही होना चाहिए। और मेक श्योर कि आप फर्स्ट गो में हंड्रेड को टच करें। समझ रहे हैं आप मैं क्या कह रहा हूं? आप एक घंटा बीस मिनट लीजिए, लेकिन सौ क्वेश्चन तक पहुंचने का प्रयास करिए। गलती उसमें नहीं की गुंजाइश होनी चाहिए। सिली मिस्टेक्स नहीं करेंगे, क्वेश्चन पेपर को अच्छे से पढ़ेंगे, सत्य असत्य और ये गोला करिए, जहां पे भी सही दिख रहा है, सही नहीं पूछ रहा है उसको गोला करो ताकि ध्यान जाए कि पूछ क्या रहा है, है ना। कई बार हम क्या करते हैं, पढ़ा कि सही नहीं है, ऑप्शन पढ़े, ऑप्शन में इतना खो गए, पूछ ध्यान ही नहीं रहा ऊपर पूछ क्या रहा था, तो आप उसको गोला करिए ताकि बबल फिल कर रहे हैं तो ध्यान जाए कि सही कर रहा हूं कि नहीं। एक बार क्या हुआ, मैं यूपीपीएससी का एग्जाम देने गया था, मैं अपने आप पे ही घटा के बताता हूं। यूपीपीएससी में इसमें एक क्वेश्चन आते हैं, जैसे आपके भी आते हैं, कथन और कारण के आते हैं, अभी कथन और कारण कहते हैं। इसमें क्या होता है, बेसिक ट्रेंड होता है कि कथन एक सही है, कथन आर सही है और एक की व्याख्या करता है, या ए सही है कथन आर की व्याख्या करता है, करता है, पहले में ये होता है। दूसरे में होता है दोनों सही है, व्याख्या नहीं करता है। तीसरा क्या होता है, सही नहीं है, ए सही नहीं है, आर सही है, आर सही नहीं है, ए सही है, ये चार होते हैं। छह क्वेश्चन आए थे यूपीपीएससी में, छह के छह मुझे आते थे, छह के छह मैंने सॉल्व भी किए, मैंने सब में ए भरा और एक में मुझे लग रहा था कि व्याख्या नहीं करता तो उसमें मैंने सी भरा। छह क्वेश्चन थे, कट ऑफ में था मैं, छह के छह गलत हो गए। कैसे? ऑप्शन सफल कर दिए थे उस साल यूपीपीएससी ने। जो पहला वाला ऑप्शन था उसमें हर जगह लिखा हुआ था कि दोनों सही है लेकिन व्याख्या नहीं करता है, और मैंने सब में कर दिया व्याख्या नहीं करता, जिसमें एक में नहीं करता था वो ऊपर पहुंच गया तो उसमें भी मैंने सी भरा तो वो भी गलत हो गया। अब छह गलत हुए तो क्या हुआ, छह तो ये गलत हुए, वन थर्ड की मार्क के ये दो और लेके गया, आठ मेरे गलत हो गए। आप समझ रहे हैं कितना कितना बड़ा दुख है ये। 94 कट ऑफ गया था उस साल, मेरे 87 बने थे।
और हालाँकि ईडब्ल्यूएस था मेरे पे, चाहता तो हो जाता, बट ये वाली वजह से मेरा prelims नहीं हुआ था, उससे पिछली बार मेंस लिखा था, तो दुख होता है कई बार। तो ध्यान रखिएगा हमेशा कि ये आपको बाहर करेगा ना तो पूरे साल दुख देगा। आप में से हुआ है किसी के साथ अब तक? आपके साथ हुआ है ऐसा कुछ गलत वलत नहीं? आपके साथ हुआ है? दुख देता है, चुभता है, सीने में चुभता है कुछ दिन, जब किसी का पता चलता है कि prelims हो गया सामने वाले का और मेरा इसलिए नहीं हुआ है। गोला गलत कर देती हैं आपको, फिर गोला में ही बिठाया जाएगा कल से। <laughs> तो ये बहुत दुख देता है, इसकी वजह से अगर आप सिली मिस्टेक्स करके आएँगे वो आपको बहुत परेशान करेगा। आता हुआ क्वेश्चन और सॉल्व किया क्वेश्चन अगर गलत हो जाए तो ज्यादा दुख होता है, नहीं आता हुआ तो गलत हो गया तो कोई बड़ी बात नहीं है। तो इस सिली मिस्टेक्स पे काम करना बहुत जरूरी है, ये नहीं करना है आपने, ठीक है। तो क्वेश्चन लेफ्ट को मिनिमाइज करेंगे, फर्स्ट गो में सिली मिस्टेक्स नहीं करेंगे। अब आता है सेकंड गो, जो सबसे इंपॉर्टेंट है, जो आपको समझना पड़ेगा दोस्तों। सेकंड गो में क्वेश्चन 50-50 जो है, इस पे आप रणनीतियों के तहत इसको सॉल्व करेंगे। सबसे पहले आप इसमें क्या लगाएँगे? Elimination technique. एलिमिनेशन किस किस को पता है? आपको पता है? और किसी को पता है एलिमिनेशन टेक्निक क्या होती है? ऋतिक, ऋतिक मूवी नहीं चल रही है यहाँ पे, तो आप हाँ ना कुछ बोल ही नहीं रहे हो, आप ऐसे देख रहे हो, वाह कितना अच्छा सब चल रहा है। भाई बताओ, आता है एलिमिनेशन? सबको आता है ना? आपको नहीं आता है? एलिमिनेशन टेक्निक ये होती है, मान लीजिए ऑप्शंस है ए, बी, सी और डी, तो आपको ये पता होगा कि भाई इसमें ए तो हो ही नहीं सकता, मैं श्योर हूँ कि वो गलत है, आपने काट दिया, तो यानी ए को एलिमिनेट कर दिया। अब आपका क्या बना है, 75% आप एक्यूरेट रिस्क लोगे, 25 आपने जो रिस्क था वो कट कर दिया है कि वो आप श्योर हो। आपने फिर ये पढ़ना है भाई इनमें से कुछ बन रहा है कि नहीं, तो एक और कट दिया तो 50% बचा। एक ये है, एलिमिनेशन दो टाइप का होता है, ये काइंड ऑफ उन क्वेश्चंस में जो वन लाइनर होते हैं, जो स्टेटमेंट वाइज क्वेश्चंस होते हैं उसमें कई बार क्या होता है, जैसे ये होता है कि एक और दो है ना, दो और तीन, एक दो और तीन ऐसे होते हैं, और एक होता है कोई नहीं या सभी, चौथा ऐसा होता है बिहार में। तो मान लीजिए आपको ये पता है कि भाई इसमें जो है एक तो हो ही नहीं सकता, आपने एक एलिमिनेट एक ऑप्शन काट दिया कि ए तो ऑप्शन वन तो गलत है, तो ये भी कट गया आपका। अब आपका दो और तीन या ऊपर में से एक से अधिक, अब आपने एक से अधिक अगर वहाँ है तो एक तो पहले काट रखा है, तो एक से अधिक वाला तो वैसे ऑप्शन नहीं बन पाएगा, क्योंकि पहले बनता था वहाँ ई ऑप्शन जब होता था, अब ई नहीं है, तो आपको ये बहुत इजी हो जाएगा एलिमिनेशन। तो हमेशा इस क्वेश्चन को एलिमिनेशन से सॉल्व करेंगे।
पहला रूल है ये ये एलिमिनेशन। दूसरा रूल इसमें कौन सा लगेगा? आप ये नोट नहीं कर रहे हो कोई भी, और ये मैं ट्रैकर आपको दे दूँगा, ये जो मैंने बोला है ये कैसे मैं दूँगा आपको? सही है यार, आप तो फिर कहानी सुनने बैठे हो। हाँ? दूसरा रूल क्या होता है? दूसरा रूल होता है एलिमिनेशन हो गया पहला। दूसरा रूल कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी से सॉल्व करेंगे। अब ये क्या होता है भाई? आप इसको रिलेटिव रिलेटिविटी वाला कंसेप्ट भी कह सकते हो। आप इसको इस फिजिक्स से मत जोड़ देना, कंसेप्ट ऑफ रिलेटिविटी है। देखिए इसमें क्या है, कंसेप्चुअल क्लैरिटी का मतलब है, मान लीजिए आपसे पूछने लगे वहाबी आंदोलन के संदर्भ में क्वेश्चन, तो आपको डेट नहीं पता है वहाबी आंदोलन की, मान लीजिए ऐसा क्या सोच सकते हैं, आपको नहीं पता है कि भाई वहाबी आंदोलन 1820, 28, 18 या जो है उस 18वीं 19वीं सदी में हुआ, नहीं पता है। लेकिन आपको अठारह सौ सत्तावन की क्रांति बिहार में पड़ी थी और वहाँ पता था कि जो विलियम टेलर था उसने वहाबी नेताओं को पहले ही गिरफ्तार कर लिया था ताकि वहाँ के मूवमेंट को कमजोर किया जा सके। तो आपको ये पता है बस। अब उसने क्वेश्चन पूछा कि भाई वहाबी आंदोलन ने ये भूमिका निभाई, वो निभाई, तो आपने क्या किया, जो बहुत माइनर सी एक नॉलेज थी उससे ये पकड़ लिया कि ये उस अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के आसपास का विद्रोह है। हम्म? अब मैं आपको फिर वहाबी आंदोलन पढ़ाता हूँ। पहले वहाबी आंदोलन 1828 में शुरू हुआ था अरब से। भा-, भारत में सैयद अहमद बरेलवी ने उसका जो है शुरुआत की, धार्मिक सुधार के लिए किया गया आंदोलन था। 1828 में शुरू हुआ। लियाकत अली और जो है विला, कौन विलायत, हाँ, और उसके दो लोग थे ना दोनों अली बंधु, तो इन्होंने पटना में इसको शुरू किया और उसके बाद ये जब तक अठारह सत्तावन की क्रांति चल रही है उसमें तक चलता रहता है। अजीमुल्ला खां वगैरह को गिरफ्तार भी करवाता है विलियम टेलर कि ये प्रत्यक्षतः शामिल नहीं थे लेकिन उसको आंदोलन को जो है ये प्रमोट कर रहे थे, और ये आंदोलन चला अठारह सौ अट्ठासी तक, समझे? तो आंदोलन बहुत लंबा चला है। तो मैं ऐसे ही कुछ भी ऑन रिकॉर्ड गलत नहीं कहूँगा, रिकॉर्ड भी हो रही है क्लास। मुझे लगा आपने कुछ ऐसा कहा कि आंदोलन के बारे में, तो समझे? तो अब आपको ये पता है कि भाई इस आंदोलन का जो है उससे रिलेटिव है, रिलेटिवनेस है, तो आप इसको फिर उसी चीज से रिलेट करके इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। बात समझ में आ रही है? ये सिर्फ मैं हिस्ट्री में नहीं कह रहा हूँ, आप इसको हर चीज में रिलेट कर सकते हैं। दूसरी चीज, तीसरी चीज जो हमेशा ध्यान रखनी है, अगर क्वेश्चन साइंस का है और साइंस में भी ये क्वेश्चन है आपके उपयोग से संबंधित। किससे? उपयोग, यूज, साइंस एंड टेक। उपयोग का टेक में ही आएगा, बेसिक साइंस मत पूछेगा नहीं कोशिका के उपयोग बताओ, तो ये टेक्नोलॉजी में आ जाएगा साइंस एंड टेक में। नैनो टेक का हो गया, रोबोटेक का क्वेश्चन हो गया। अगर उपयोग में है तो ऑल ऑफ द एबव पे आप जाएँगे, पढ़ेंगे ऑब्वियसली, कहीं ऐसा ना हो कि नहीं है दे रखा हो। अगर वो सारे बेनिफिशियल बेनिफिट्स बता रहा है, जैसे यूपीएससी में क्वेश्चन पूछा गया 2021 में कि ड्रोन के उपयोग क्या है, है ना, और उसमें उसने आग बुझाने के लिए भी लिखा हुआ था, उर्वरक के लिए भी लिखा हुआ था। तब तक ये मार्केट में सेगमेंट इतना अपग्रेड नहीं हुआ था, मार्केट में लोगों को पता नहीं था, ट्रायल पीरियड चल रहा था उस समय ड्रोन्स का। तो वो सारे सही थे, लोगों ने कहा यार आग में कैसे पहुंचेगा ये तो जो है जल जाएगा ये वो, लोगों ने ज्यादा दिमाग लगा लिया, कहने का मतलब ये है। तो ज्यादा इसका प्रयोग भी खतरनाक होता है। तो जब आप साइंस एंड टेक जैसे सब्जेक्ट्स पे जाएँगे, ये किसकी बात हो रही है आपको पता है ना, ए, मैं बात कर रहा हूँ जब आप 50-50 क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हो। कभी आप जो है बैठ जाओ पहले क्वेश्चन से, आज तो ऐसे ही सॉल्व करेंगे, तो आप ज्यादा गलत कर दोगे। सिर्फ आपने अपने टारगेट को अचीव करने के लिए इस टेक्निक्स का इस्तेमाल करना है। मेक श्योर ये हमेशा, कभी आप पहले क्वेश्चन से ही टेक्नोलॉजी ये टेक्निक लगाने लगोगे, आके पंक, कुमार पंकज को पकड़ लोगे, सर आपने कहा था मैं तो 140 करके आई हूँ, वहाँ तो मेरे सारे गलत हो गए। तो ये नहीं करना है, फर्स्ट गो में ये नहीं करना है, सेकंड गो में इनका इस्तेमाल करना है, ठीक है। ये टेक्निक्स होंगी एलिमिनेशन, कंसेप्चुअल क्लैरिटी के साथ और कुछ पर्टिकुलर चीजों में उपयोग के संदर्भ में। और एक चीज और, अब बिहार में सी ऑप्शन सही नहीं होता है, <laughs> ठीक है। बहुत सारे बच्चों को मैंने देखा है, बोले अरे सर, बोले कुछ नहीं आ रहा तो मैं तो सी मार देता हूँ। बोले क्यों? सत्तर परसेंट संभावना होती है सी सही होने की, तो ऐसा कुछ नहीं है, सी नहीं सही होता है अब, ठीक है। तो वो उपयोग नहीं करेंगे। बात समझ में आई यहाँ तक? यहाँ तक किसी कोई डाउट है भाई? अब आते हैं क्वेश्चन 75 25 पे। तो मेरे प्रभु देवी और देवताओं, इसको मत करना, ये नहीं करना है। अगर आप सिर्फ एक एलिमिनेट कर रहे हो, वन थर्ड की नेगेटिव मार्किंग में कभी नहीं करना है इसको। नेगेटिव मार्किंग वन फोर्थ की होती है तो हम 75 25 यानी पिचहत्तर परसेंट रिस्क लेते हैं, क्योंकि वहाँ हमें एज मिलता है। वन थर्ड की नेगेटिव मार्किंग में 75 परसेंट का रिस्क कभी नहीं लेना। सौगंध खाओ, सौगंध मुझे इस मिट्टी की, मैं इस क्वेश्चन को सॉल्व नहीं करूँगा, ठीक है। करोगे नहीं ना? अगर करा ना तो बहुत खतरे में पड़ जाओगे, आजादी खतरे में पड़ जाएगी, समझ रहे हो? तो ये नहीं करना है। उसके बाद आता है दोस्तों टेस्ट स्कोर, है ना। टेस्ट स्कोर में आपने क्या करना है?
देखना है, नोट करना है, लेकिन टेस्ट स्कोर को नोट कैसे करेंगे ये भी मुद्दे की बात है। आप इसको नोट करेंगे पहले तो ऑल स्कोर कैसे करेंगे, ऑल, फिर आप करेंगे सब्जेक्टिव, हर सब्जेक्ट में आपने कितना स्कोर किया है, साइंस में कितना, हिस्ट्री में कितना, करंट में कितना, पॉलिटी में कितना, जियोग्राफी में कितना, इकोनॉमी में कितना, है ना, बिहार स्पेशल में कितना, कितने सही किए कितने गलत किए, सारे सब्जेक्ट्स का रिकॉर्ड होना चाहिए आपके पास जब अगली बार आओगे तो। ठीक है सूरज बाबू, हो जाएगा, जीवन आसान है, लाल सलाम। ठीक है, तो अब फिर आता है लास्ट टेस्ट स्कोर, तो ये जो है किससे सही होगा, ये होगा दूसरे वाले से, जब आप दूसरा शुरू करेंगे पेपर। अब बताओ ट्रैकर में किसी की कोई समस्या? हिमेश बाबू, आपका नाम हिमेश है? रेशमिया लगते हो बाबू, कैप इसीलिए तो नहीं लगाते कि नाम को जो है वर्थ it कर देता हूं मैं। नहीं नहीं, अच्छा है, मैं काश कटवा पाता। चले आगे, नोट कर रहे हैं मैडम को अब लगा कि अच्छा नोट भी कर लेना चाहिए था। चले आगे चले, चलो अब आते हैं कंक्लूजन्स पे, क्या-क्या चीजें इसमें हमने देखनी है। सबसे पहले आप जब ये सारी चीजें नोट करेंगे तो आपको क्या पता करना पड़ेगा भाई, स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट्स। ठीक है, आप ये किसके हैं, आपके हैं, खुद से निर्धारित नहीं कर लेना है कि मम्मी ने कहा था कि मैं साइंस बहुत अच्छा पढ़ती थी बचपन में तो साइंस मेरा जो है स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट है, या हिंदी में अच्छा पढ़ती हूँ तो वैसा नहीं। आप देखेंगे आपके ट्रैकर के अकॉर्डिंग आपका स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट्स कौन से हैं। ठीक है, खुद से नहीं कि मुझे बायोलॉजी पढ़ना बहुत पसंद है ये तो मैं कर लूंगी। है हेमेश बाबू, ऐसा होता है ना कई बार, मुझे बहुत होता था कि पॉलिटी मेरा बहुत स्ट्रांग है, फिर मैंने पॉलिटी का पेपर दिया। <laughs> तो जब आप कई बार क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, जरूरी नहीं है कि पेपर पढ़ने में इंटरेस्टिंग है तो आप उसमें अच्छे मार्क्स गेन करो। समझ रहे हैं ना आप लोग क्या कह रहा हूं मैं? सूरज बाबू गर्दन टेढ़ी तो नहीं हो रही, ऐसे कर लो चेयर को, हाँ कोई इश्यू नहीं, ठीक है, आ रहा है फिर समझ में। स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट्स डिफाइन करने हैं, उसमें फिर स्ट्रॉन्ग टॉपिक भी देखना है, कौन सा स्ट्रॉन्ग टॉपिक है आपका। ठीक है, क्या करना है, स्ट्रॉन्ग टॉपिक को भी समझना है कि स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट्स है। मान लीजिए हाइपोथेटिकली स्पीकिंग कि आपका सब्जेक्ट जो है वो बायोलॉजी सब्जेक्ट क्या है? साइंस। टॉपिक क्या है? सेल। ठीक है, तो आपका सब्जेक्ट साइंस जो है फेवरेट है, बायोलॉजी उसमें और जो है सब्जेक्टिव में डीप में जाओगे तो पार्ट है उसका, उसमें भी जाओगे तो टॉपिक सेल्स है, ये आपका फेवरेट है। लेकिन हो सकता है कि इसी में एक और टॉपिक है जिसको हम क्या कहते हैं, न्यूट्रिएंट्स, डिसीज, इनमें जो है नहीं आता हो आपको, पल्ले नहीं पड़ता हो। विटामिन्स जिसको आप विटामिन कहते हो सारे लोग, है ना, तो वो आपको नहीं पल्ले पड़ते हो। तो इसका मतलब कि भाई बायोलॉजी में एक सब्जेक्ट तो आपका स्ट्रांग है, लेकिन ये वाला न्यूट्रिएंट्स और डिजीज पे तो काम करना पड़ेगा आपको, तो ये काम करना ही पड़ेगा। ये ट्रैकर के साथ साथ की चीजें हैं। अब लग रहा है ना कि दुनिया में कुछ अलग कर रहे हैं, आए पेपर दिया, जाके पढ़ लिया, एक्सप्लेनेशन पढ़ लिया, हो गया, ऐसे नहीं होगा भाई prelims. अगर आपने अच्छे से prelims करना है तो ये ट्रैकर आपने अब बनाने होंगे, मुझे लाके दिखाना होगा। आप ऑब्वियसली चार्ट पेपर तो नहीं लाओगे रोज रोज, तो चार्ट पेपर का फोटो लाओगे और जो डायरी मेंटेन करोगे वो लेके आओगे। हर संडे मैं सबकी परफॉर्मेंस ट्रैक करूँगा अकॉर्डिंगली, फिर सबको इंडिविजुअली मैं आगे की स्ट्रेटेजी बनवाऊँगा। समय लगेगा आप लोगों का भी मेरा भी, कोई बात नहीं, लेकिन जब आप अधिकारी बन जाओगे तो फिर वो समय मैं आपसे वसूल लूँगा बाद में, है? क्या आरती? <laughs> चलिए, फिर इसमें वीक टॉपिक हो गए, स्ट्रॉन्ग टॉपिक हो गए। अब जो स्ट्रॉन्ग टॉपिक है उनका क्या करना है, उनका बोरा बंद कर देना है। जो स्ट्रॉन्ग टॉपिक है उनको अभी फिलहाल नहीं, एग्जाम से सही एक महीने पहले फिर से एक बार रिवीजन करवाएँगे, तब उनको स्ट्रॉन्ग टॉपिक्स को आपने पढ़ना है। अभी वीक पॉइंट्स पे काम करना है, क्योंकि एग्जाम से पहले मैं कह दूँगा कि अब वीक टॉपिक पे काम नहीं करना है, तो उससे पहले अपने वीक को स्ट्रॉन्ग बनाने की जिम्मेदारी आप सब लोगों की है। ठीक है भाई रोहित बाबू, समझ में आ रहा है? पिक्चर देख रहे हो क्या ऋतिक? अच्छा कह रहा है मेरा नाम रोहित नहीं है, मैं जवाब नहीं दूँगा। क्या नुसरत, सब सही लग रहा है? क्या बात कर रहे हो? स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट्स में वीक टॉपिक नहीं होते? अरे यार, हो, हो सकता है जियोग्राफी किसी को बहुत अच्छे से आता हो, लेकिन जियोग्राफी में उसको अल्नीनो लानीनो आज तक समझ नहीं आया, तो एक टॉपिक अगर अच्छा नहीं है तो स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट वीक कैसे हो सकता है? हाँ, तो ऐसा नहीं है। स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट्स का मतलब ये नहीं है एक दो टॉपिक खराब हो गया तो सब्जेक्ट वीक हो जाएगा, बट इन, इस, आप अगर बहुत ही उसमें जा रहे हो, ये सब्जेक्टिविटी का मामला है। ये मैथ्स आपको पसंद है तो आप सोचोगे कि यह जो है 2.33 निकलना चाहिए, तो वो <laughs> नहीं होता है इसमें। चलिए वीक सब्जेक्ट्स में बात करते हैं। स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट्स आपने डिफाइन किए, कैसे किए हैं भाई ये? ट्रैकर से।
कि आप कितना उसमें कैसे करोगे ट्रैकर से, समझ आ गया ना? कितना क्वेश्चन सॉल्व किया, कितना किसमें सही हो रहा है, आप अप टू द मार्क हो कि नहीं। मान लीजिए साइंस में तीस क्वेश्चन आ रहे हैं, आप उसमें से 25 प्लस सही कर रहे हो कि नहीं, 25 से कम कर रहे हो तो अपने आप को स्ट्रांग मत कहना, फिर कहना एवरेज हो, 20 से कम कर रहे हो तो कहना कि डब्बा गोल है, ठीक है। चलिए, वीक सब्जेक्ट्स कब है? जब आप कितना स्कोर कर रहे हो, 60% से कम कर रहे हो तो वीक मानना, स्ट्रांग मत मानना। मान लीजिए आपने 10 क्वेश्चन सॉल्व सही किए, सॉल्व करे, आपने उसमें 6 सही किए हैं, 5 सही किए हैं, तो वो वीक है, स्ट्रांग नहीं है। 7 से ऊपर जा रहे हो तो फिर स्ट्रांग है, तो फिर आप उसको रख सकते हैं उसमें, क्योंकि फिर क्या करना है, वीक टॉपिक्स उसमें भी डिफाइन करोगे ना, तो उन टॉपिक्स को अच्छे से कवर करोगे, पूरे सब्जेक्ट्स को नहीं पढ़ना है क्योंकि टाइम नहीं होता है और पॉसिबल भी नहीं है। फिर आप पॉलिटी पढ़ते रह जाओगे और हिमेश बाबू मैथ्स पढ़ते रह जाएँगे। क्यों मनोरंजन बाबू, समझ में आ रहा है कुछ? मृत्युंजय कह रहा है मेरा नाम मृत्युंजय नहीं है, समझ में आ रहा है बाबू? भैया आपको पीछे? चलिए, तो स्ट्रॉन्ग टॉपिक्स, वीक टॉपिक्स समझ में आ गया दोनों का। चलते हैं आगे। अब टाइम टेकिंग वाला मामला जो था भाई, कि टाइम टेकिंग मैंने बोला था ना कि कितना टाइम लग रहा है, लिखवाया था ना मैंने ट्रैकर में कि ये नोट करना है। तो आप लोग अगर इसमें ले रहे हो टू आवर्स और आप इसमें क्वेश्चन 130 ही पहुँच पाए, आपने 20 क्वेश्चन पढ़े भी नहीं, ऐसा भी तो होगा, मालूम है ना, ये भी होता है कुछ लोगों के साथ। आप कह रही होंगी ऐसा मेरे साथ तो नहीं हुआ, नहीं मेरे साथ हुआ था यूपीएससी में फर्स्ट अटेम्प्ट में, कि हम पूरा पेपर भी नहीं पढ़ पाते अगर हमने सही से स्ट्रेटेजी ना पता हो। आप दे चुकी हैं पेपर तो आपको शायद नहीं लगता होगा, लेकिन र-, यहाँ ऋतिक जैसे बाबू भी बैठे हैं जिन्होंने पहले पेपर दिया नहीं है, तो इनको हो सकता है कि ऐसा हो कि ये जो है इतना मगन हो जाए कि आगे का पेपर ना पढ़ पाए। और सी सेट में जनरली यूपीपीएससी में ऐसा होता है कि वहाँ पे, अ, उसमें पैराग्राफ आता है, वो आता है, पढ़ते पढ़ते पता चलता बाद में मैथ्स के क्वेश्चन सॉल्व कर रहे थे, आगे इजी क्वेश्चंस थे, वहाँ तक पहुँचे ही नहीं। ऐसा पॉसिबल है कि नहीं है? होता है। तो जब पेपर लेंदी आता है तब ऐसा होता है। उस सिचुएशन में आपने हमेशा ध्यान रखना है कि आप अगर दो घंटे से ज्यादा ले रहे हो तो क्यों ले रहे हो। बेसिकली हमें यहाँ ये ट्रैक करना है, दो घंटे तो लेने ही है, मैंने बोला है दो घंटे ज्यादा नहीं जाना है कभी भी। और कोशिश करो एक घंटे पचास मिनट में आप पेपर सॉल्व करो दोनों गो में। कभी भी आप अब से वन गो में पेपर कोई सॉल्व नहीं करेगा। अगर मुझे यहाँ कोई वन गो में पेपर सॉल्व करते दिख गया, अब आऊँगा मैं बीच में निरीक्षण करने डंडा लेके, वन गो में कोई पेपर करते दिखेगा ना तो फिर मुर्गा बनेगा वो।
और लड़कियाँ हाथ खड़े करेंगी। क्यों? तैयार हो बत्तख बनने के लिए? तो ये नहीं करना है, वन गो में क्वेश्चन नहीं करना है, क्योंकि वन गो में आपकी आदत खराब हो जाएगी और वो वहाँ भी फिर आप इसको अप्लाई नहीं कर पाओगे। तो वन गो में नहीं करेंगे, पहले जो श्योरिटी के साथ आ रहे हैं वो करने हैं, फिर आपने वो स्ट्रेटेजी, क्योंकि अगर आप ये वहाँ के लिए मैं नोट्स नहीं बनवा रहा हूँ, अगर आप एग्जाम हॉल में इनको अप्लाई करोगे तो आदत में नहीं होगा तो नहीं कर पाओगे, समझ रहे हो? तो आपने ये यहीं से करना है। आप जब यहाँ से ये सब चीजें करने लगोगे तब वहाँ आपकी आदत में आएगा, और जब आदत में आएगा तो फिर वहाँ आपको अलग से ये सोचने की जरूरत नहीं पड़ेगी कि भाई ये करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, ठीक है? तो ध्यान रखना है कि वन गो टू गो यही करना है। किस पे टाइम ज्यादा लग रहा है ये सब्जेक्ट वाइज भी आपने देखना है, समझ रहे हैं आप? कौन सा सब्जेक्ट है जो आपका ज्यादा टाइम ले रहा है? हो सकता है किसी का जियोग्राफी ज्यादा समय लेता हो, हो सकता है किसी का जो है इकोनॉमी ज्यादा समय ले, हो सकता है किसी का मैथ जल्दी सॉल्व हो जाता हो। <laughs> तो ये देखना पड़ेगा, ठीक है? सब्जेक्ट वाई का मतलब समझ में आ गया, समय ज्यादा लग रहा है क्यों लग रहा है, समय कम लग रहा है तो क्यों लग रहा है, ये आपको पता होना चाहिए। अब आते हैं क्वेश्चन लेफ्ट, छोड़े कौन से थे वो मैंने स्टार्टिंग में बता दिया आपको कि अगर क्वेश्चन छूट रहे हैं तो क्यों छूट रहे हैं भाई, कि आपको आता नहीं है वो टॉपिक इसलिए छूटे, है ना, या वो टफ था टॉपिक इसलिए छूटे, क्यों छूटा। सबसे इंपॉर्टेंट देखिए, मॉरल ऑफ द स्टोरी यही है, क्वेश्चन लेफ्ट कौन सा छोड़ना है कौन सा करना है, और छूट रहा है तो क्यों छूट रहा है, करा तो क्यों करा, बस आपने इस पे काम कर लिया, prelims आपका कोई नहीं रोक पाएगा, क्योंकि prelims में उतना ऑलरेडी क्वेश्चन, भाई ये बेसिकली कट ऑफ है, सारे लोग जो करेंगे तभी तो होगा, ऐसा तो है नहीं कि 50% मार्क्स लाना, 33% लाना तभी पास होगे, 24 है तो नहीं होगे। या तो अगर पेपर का नेचर इजी है, अब हम चीटिंग वाले केस को छोड़ देते हैं एक मिनट के लिए कि पेपर लीक हो गया, कुछ लोगों ने कर दिया, वो अलग सेगमेंट है, निगेटिविटी वाले में थॉट में जाना भी नहीं है हमने। तो हम ये मान के चलते हैं फेयर एग्जाम हुआ है, अच्छे से हुआ है, और वहाँ अगर सारे लोग 120 कर रहे हैं तो हमसे नहीं हो रहा, that means कि हमारे अंदर फॉल्ट है, और हमें 140 करना चाहिए कि आपके साथ एक मेंटोर है, दो दो मेंटोर हैं, एक आपके यहाँ पूरा टाइम रहते हैं, मैं आता हूँ जब आपको मेरी नीड होती है, पढ़ाते तो दोनों ही हैं हम लोग, अभी और भी टीम पढ़ाएगी, तो आपके पास सारा कंटेंट है, टीचर्स हैं, आपको ट्रैकर तक चीज हम दे रहे हैं जो कोई नहीं देगा, ये ट्रैकर कोई नहीं बताता, आप पूरे घूम लो यहाँ पे, कोई नहीं बताएगा ट्रैकर, किसी ने बनाया ही नहीं होगा आज तक। तो ये आप इसको फिर बेनिफिट लो, है ना? चलो फिफ्टी फिफ्टी क्वेश्चंस करेक्ट कितने इनकरेक्ट कितने, आ जाओ भाई इस गेम पे। सबसे इंपॉर्टेंट है, सबसे इंपॉर्टेंट, यहाँ ध्यान देना, मैं इसको लिखता हूँ very most important V M I, और ये है कुमार पंकज स्पेशल, ये दवा है, ये समझो, ये खाओ और सही हो जाओ, बीमारी भगाओ, है ना। तो फिफ्टी फिफ्टी क्वेश्चंस अगर आपने बीस किए हैं, ये ट्रैकर में करना है दोस्तों, सब लोग समझ रहे हो, ट्रैकर में करना है, बहुत ध्यान से समझना है इसको। जब आप पहले दिन फिफ्टी फिफ्टी क्वेश्चन पहले टेस्ट में करेंगे तो आप कितने करेंगे, दस, समझे? दस पे तुक्का मारना है, इसको मैं तुक्का कहता हूं, है भी ये तुक्का ही ना, पचास परसेंट का तुक्का है। तो आप पहले में सिर्फ दस में तुक्का मारेंगे, दूसरे पेपर में बीस में तुक्का मारेंगे, तीसरे पेपर में तीस में तुक्का मारेंगे, समझे? करके देखेंगे पहले, ईगो को साइड में रख के बोला मास्टर तुक्का मारने सिखा रहा है, नहीं ऐसा नहीं है, ये साइंस है। समझ में आया क्यों करवा रहा हूं, अब मैं बताता हूं। आपने पहले में दस में मारा, आप ये देखेंगे कि आपने दस में से कितने सही किए थे। मैं मान लेता हूं पांच सही किए आपने, पांच सही किए यानी पांच मार्क्स मिले, पांच गलत किए तो मैथ वाले भैया कितना हो गया ये, five into zero point three three, ऐसे ही निकालेंगे ना, तो कितना हो जाएगा, हैं? <laughs> थ्री मान लेते हैं, थ्री से कम होगा ना थोड़ा, है ना, थ्री से थोड़ा कम होगा ना। तो आपने पांच सही किए, तीन गलत, ए, कितने, दस में से पांच सही किए, पांच गलत किए, तो फिर भी आप पॉजिटिव में कितने रहे, दो मार्क्स, टू पॉइंट समथिंग कुछ रहोगे, हम मान लेते हैं दो मार्क्स, ठीक है। आपने बीस किए, बीस में मान लीजिए आपने बारह सही कर दिए भाई, आठ गलत किए और पॉजिटिव की ओर बढ़े। आपने तीस मारे, हो सकता है कि आप यहां पे जो है अठारह पे ही अटक गए, बारह आपने गलत कर दिया, ऐसा भी हो सकता है। कहने का तात्पर्य यह है दोस्तों कि आपने ये देखना है कि आपकी एक्यूरेसी कितने तुक्के तक सेट बैठती है, समझ रहे हैं आप? कई बार ऐसा हो सकता है दस में से आप चार ही कर रहे हो, तीन ही सही कर रहे हो, तो इसको छोड़ ही देना फिर, समझ रहे हो? दस तुक्के मारे, उसमें से आपने क्या किया, दस तुक्के मारे थे, आपने तीन इसमें सही किए यानी राइट करेक्ट लिख दो, सेवन आपने रॉन्ग कर दिए, अब क्या हो गया, सात तो आप सात इंटू जीरो पॉइंट थ्री थ्री कितना हो गया, तो मान लेते हैं साढ़े तीन, चार मान लें, हैं, लमसम मान रहा हूं मैं, मैथ सॉल्व नहीं कर रहे अभी। और यहां तीन है तो आपने एक नेगेटिव कमा लिया, समझ रहे हो आप? तो अगर आप इस रेशियो से नीचे जा रहे हो पाँच के से, चार में भी आप थोड़ा पॉजिटिव में रह जाओगे, लेकिन मत करना फिर। अगर आप दस क्वेश्चन तुक्के मार रहे हो, उसमें पाँच सही कर रहे हो, ये फिफ्टी फिफ्टी तुक्का है, पॉइंट टू फाइव वाला तो है नहीं, तो फिफ्टी फिफ्टी में मैं श्योर हूँ कि आप दस में से पाँच करोगे ही करोगे, है ना, क्योंकि फिफ्टी फिफ्टी है ना भाई। अब आपका लक इतना खराब है कि आपसे नहीं होते हैं, इसीलिए मैंने ट्रैकर बनवाया है। कुछ लोगों का लक वाकई बहुत वाहियात होता है। <laughs> जो वो क्वेश्चन छोड़ देंगे वो उसका आंसर सही पता होगा, और जो वो करके आएँगे वो गलत होगा। हाँ, वो सबको लगता है, मैं भी हूँ ऐसा, है ना। तो ये आपने देखना है, और ये साइंस है, क्योंकि हमारा अनकॉन्शियस माइंड कैसे काम करता है ये हमको नहीं पता है। हमें लगता है ये हमें आ रहा है, ये लग रहा है, तो हमें उस पर जाना नहीं है भाई, तो जुआ नहीं खेलना है अपने साथ, हमें खुद को ट्रैक करना है। That is why we are using performance tracker. ठीक है, क्लियर एवरीवन? समझ में आ रहा है इसकी इंपॉर्टेंस क्या है? जीवन बदलने वाली क्लास है ये आप लोगों के लिए। इसका सर पैसा अलग से चार्ज करना, बाहर ताला लगा दो, कोई निकलेगा नहीं आज। ठीक है, क्वेश्चन लेफ्ट। चलो आगे बढ़ते हैं। एरिया ऑफ कंसर्न क्या है भाई? एरिया ऑफ कंसर्न हमारा सबका है राइट स्ट्रेटेजी। जितना मैंने बताया आपको, सही स्ट्रेटेजी क्या हो bpsc के लिए या यूपीपीएससी के लिए। यूपीपीएससी पे हम अलग से बात करेंगे, आज सारी चीजें यहाँ तक सेम थी, bpsc के लिए स्ट्रेटेजी थोड़ी अलग रहेगी, तो मैं इन पे बात कर लेता हूँ, है ना। बाकी आप लोग भी समझ लो, बिहार देने की इच्छा हो कभी जीवन में तो <laughs> मना कर रहा है पीछे से। चलिए, राइट स्ट्रेटेजी, ये अब मेरी तरफ से आप लोगों के लिए लबाब है। लबाब जानते हो? दुकान पे जाते थे, आप जानते हैं? नहीं जानते? जब हम दुकान पे जाते थे तो घर वाले कहते थे कि भाई जाओ बिस्किट ले आओ, पापा कभी कहते थे कि कोई सामान ले आओ, ब्लेड ले आओ, कुछ भी ले आओ। तो वहाँ जब दुकान पे जाते थे तो वो दुकानदार चार मूंगफली जो है हाथ पे रख देता था, या दो संतरे वाली टॉफी, तो हमारे यहाँ उसको लबाब कहा जाता था, या लुभाब सही वर्ड होता है। तो उसकी लालच में बच्चा जाता था उसकी दुकान पे, है, समझ रहे हैं आप? आप समझ गए मैं क्या कहना चाह रहा हूँ? तो जो स्ट्रेटेजी समझाई उसके अलग ये जो है मेरे लोक लुभावन आपके लिए कुछ इंटरेस्टिंग चीजें हैं जो दुकानदार हमें देता था, मैं आपको दे रहा हूँ। हाँ बिल्कुल, आज करंट में धनिया मिर्च गए, नींबू नहीं मिलता अभी, बिहार नहीं कर रहे हैं क्योंकि ये स्ट्रेटेजी है, अभी करें बताऊँगा बिहार भी। चलिए, अब हमने कट ऑफ में जाने के लिए कितने मार्क्स मैंने आपको बताए हैं?
ये तीन सब्जेक्ट हैं जो आपको वहाँ पहुँचा देते हैं। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर उठाइए, bpsc 69th, डिट्टो 95 क्वेश्चन आए हैं। हम इसको मान लेते हैं कि भाई not to be so sure 85 to 90 कहते हैं हम, इतना आएगा ही आएगा, कोई नहीं बदल सकता इसको, जमीन आसमान एक हो जाए, bpsc ये रेशियो नहीं बदल सकता। आपने पहुँचना 95 है, 85 टू 90 तो सब्जेक्ट्स आपके सामने रखे हैं, तो आप किस पे पहले जाएँगे? ऑब्वियसली यहाँ जाना चाहिए, क्योंकि अगर आपने इसमें से एक भी हटा दिया, सोचिए आप कितना नीचे आ गए, 30 क्वेश्चन नीचे आ गए। अब आपने 120 में से 95 करने, करके दिखा दो, कोई पॉसिबल है? नहीं है। तो राइट स्ट्रेटेजी है history, science and current affair. You can't skip any subject of them, you have to be very careful, और जितना आप इसको ज्यादा पढ़ सकते हो पढ़ो, ठीक है। अब बात करते हैं बाकी सब्जेक्ट्स पे। हिस, मैंने इसीलिए ये सारे सब्जेक्ट्स को पढ़ाया भी है। साइंस पे क्लास हो रही है, हिस्ट्री मैंने क्रैश कोर्स खुद से कराया है, हिस्ट्री पे इम्तियाज अहमद की पी वाई क्यू पूरी करा दी है, करंट अफेयर मैं खुद पढ़ाऊँगा, साइंस सर सुबह को क्लास लेते हैं, शाम को कल से 7 बजे साइंस की क्लास भी जा रही है। इस पे हम विशेष ध्यान दे रहे हैं, क्योंकि चाहे तो आप चाहे तो ऑनलाइन वाले बच्चे जो मुझे देखेंगे, वो कोई भी पास आउट होगा, किसी को भी बेनिफिट होगा, अल्टीमेटली cracknow का बच्चा है। और मैं ये साल यही चाहता हूँ, अगले साल फिर मैं अलग तरीके से बात करूँगा, ये मैं बहुत लंबे समय से कहता आ रहा हूँ, क्योंकि जितना हम मेहनत कर रहे हैं, रात 3-4 बजे तक ये ट्रैकर मैंने डिजाइन किया है, फिर से एक बार अपनी प्रिपरेशन में मैं करता हूँ यूपीएससी में इसका इस्तेमाल, लेकिन आप लोगों के लिए अलग तरीके से इसको डिजाइन करा है फिर से। तो अब बात करते हैं बाकी के सब्जेक्ट्स पे। भाई 95 है, अब कितने बचे क्वेश्चन? 55। अब 55 में आ जाते हैं। 55 में आप बिहार स्पेशल कितने आते हैं बिहार स्पेशल से? 20 आ जाते हैं। तो आपने चौथा सब्जेक्ट इसको रखना है, हम मान लेते हैं 15 से 20 क्वेश्चन, ठीक है। अब आप कहां पहुँच गए? 120, ठीक है, 120। इसके बाद मैथ्स एंड रीजनिंग डिफाइन है, 10 आते ही हैं, ठीक है। कितने क्वेश्चन पे आप पहुँच गए हो भाई? 130। अब आ जाओ जिन जो आपके कंसर्न के टॉपिक थे, इकोनॉमी, पॉलिटी, जियोग्राफी, और कौन सा सब्जेक्ट बच गया भाई? वो नहीं पूछता बिहार में। इसमें कितने हैं?
मिसलेनियस भी इसी में बीस क्वेश्चन है। क्या इस पे वर्थ इट है आपको मेहनत करना? बाबू कैसन बा, कैसा लगा स्ट्रेटेजी? बीस क्वेश्चन इससे आएँगे मनोरंजन सिर्फ, समझ रहे हैं आप, सिर्फ बीस। क्यों? रीजन मैं देता हूं आपको। ये बीस में भी दस आप पॉलिटी के मान लो और बारह तेरह तक भी जाएँगे, क्योंकि इकोनॉमी से करंट बिहार स्पेशल में जो है इकोनॉमी से पूछ लेगा क्वेश्चन, या इकोनॉमी का करंट में पूछ लेगा। बेसिक इकोनॉमी से क्वेश्चन नहीं पूछता है बिहार में, समझ रहे हैं आप। तो इससे बेसिक इकोनॉमी से तीन चार क्वेश्चन आएँगे। आप उसके लिए इस पे इतना लंबा पढ़ाई करें, लॉजिक नहीं है। पढ़िए आप, बिल्कुल पढ़िए, मना नहीं कर रहा हूं, लेकिन ज्यादा समय देने कोई लॉजिक नहीं है। पढ़ना तो छोड़ना है ही नहीं। जियोग्राफी सेम वही मामला है कि जियोग्राफी में दस क्वेश्चन आएँगे, बाकी इकोनॉमी मैंने एलिमिनेट ही कर दिया, तो जो ये यहाँ मैंने बढ़ाए हैं पाँच क्वेश्चन वो थोड़े बहुत ऊपर नीचे उधर होंगे। लेकिन हमारा क्या, हमें prelims में क्वालिफाई करना है, रैंकर्स नहीं बनते prelims से, तो हम टारगेट करेंगे इन वन थर्टी क्वेश्चंस को। और जो हम पूरी ट्रैकर की बात कर रहे हैं, जो हम मार्क्स गेन करने की बात कर रहे हैं, वो यहाँ से आएँगे, ना कि यहाँ से आएँगे। यहाँ आप कितना भी मत पढ़ के जाइएगा, पाँच से दस आप कर ही लोगे भाई, और हमें इतना इनफ है इधर से। बीस में से दस तो कर लोगे। अगर आप इस पे मेहनत करोगे तो दस से कितना कर लोगे, पंद्रह कर लोगे, पाँच बढ़ा लोगे, उससे ज्यादा नहीं बढ़ेगा, दावा है मेरा। लेकिन अगर आपने इधर मेहनत नहीं करी तो आप सीधे तीस चालीस खो दोगे एक साथ। कौन सा ज्यादा वर्थ इट है? पार्थ, ये रथ किधर ले जाया जाए? <laughs> जाए इतिहास ले जाना चाहे। ठीक है, इस पे बात हो गई। चलिए, राइट स्ट्रेटेजी टू फॉलो क्या होना चाहिए भाई? यहाँ इंग्लिश मीडियम का कोई है? सब हिंदी वाले ना, तो हिंदी वाला स्लाइड खोलते हैं फिर। चलिए, पिछले वर्षों के प्रश्न पत्र किस किस ने सॉल्व कर लिए हैं भाई? दो, बाकी सब लोग? ऋतिक, एग्जाम के बाद कर, बात करोगे? सेवेंटी दे लो, फिर पीवाई क्यू बैठ के करेंगे दोनों मिलके। हाँ करो इनको, ये करने हैं आपने विद इन ए मंथ, ठीक है? दोबारा भी करवाऊँगा, लेकिन अभी आप क्यों करेंगे मालूम? भाई ये बताओ, आपने किस किस ने सब्जेक्टिव तैयारी पूरी कर ली अपनी? कोई भी एक सब्जेक्ट किसी ने पूरा किया है आप में से? आप बिहार दे रहे हैं? बिहार वालों से पूछ रहा हूं अभी। ऋतिक आपने किया कौन सा? आपका तो पता है मुझे, जियोग्राफी। अच्छा, कर ली सब्जेक्ट तैयारी। कैसे पता चला कौन से क्वेश्चन आते हैं?
कैसे क्वेश्चन आते हैं, क्या पूछता है? हाँ तो प्रॉब्लम यही तो है, आपने सब्जेक्ट पढ़ लिया, आपको ये पता ही नहीं है क्वेश्चन कैसे, कहाँ से पूछेगा, क्या पूछेगा। अब मैं समझ गया, आप ये कह रहे हो मिट्टी से पूछता है भाई, लेकिन मिट्टी से क्वेश्चन किस काइंड के होते हैं ये भी तो पता होना चाहिए। ये पीवाईक्यू करोगे तो जब आप पीवाईक्यू एक बार सॉल्व कर लोगे और फिर उस सब्जेक्ट को पढ़ोगे तो आपको पता होगा जब पढ़ रहे होगे कि अरे ये क्वेश्चन पूछा जाता है तो यहाँ ध्यान देना है, ये क्वेश्चन नहीं पूछा जाता है तो यहाँ ध्यान नहीं देना है। क्या पढ़े क्या छोड़े तो तभी करोगे ना जब आपको पीवाईक्यू कर लोगे। समझ रहे हैं मैं क्या कह रहा हूं? तो सबसे पहले प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर पढ़ने हैं आपने, आपको पता रहेगा कि ये क्वेश्चन आता है ये नहीं आता है। जब मैं इम्तियाज अहमद कराता हूं क्या बोलता हूं, ये bpsc में आया हुआ है, तो मैं पेपर रट के थोड़ा ही बैठा हूं। मैंने पीवाईक्यू इतनी बार पढ़े हैं कि मुझे पता है कि कहां से क्या पूछता है। और अगर कोई टीचर पीवाईक्यू नहीं पढ़ता होगा तो टीचर कैसे होगा? आप एग्जाम कैसे क्वालिफाई करोगे, आपको एग्जाम का नेचर ही नहीं पता होगा तो। तो पीवाईक्यू मस्ट है, विद इन ए मंथ आपने पढ़ने हैं। और ऐसे नहीं पढ़ना है कि हाँ, पढ़ लिया एकदम, सब्जेक्टिव अलग अलग एक साथ एक साल के, उल्टा पढ़ना शुरू करो। 69, 68, 67 और 62 तक पढ़ लो, 62, 64 तक, उससे पहले जाने की जरूरत नहीं है, उतना इनफ है। एक्सप्लेनेशन के साथ पढ़ो, बुक कोई सी भी ले लो, कोई दिक्कत नहीं है। चुनाव करना है कि किस विषय का अधिकतम भार है, ये मैं पहले बता चुका हूं आपको। बिहार के लिए चार subjects, science, history, current affair, Bihar special, इन पे ज्यादा फोकस करना है, ठीक है। चुनाव करें कि उनमें से आपका कौन सा विषय सबसे कमजोर है। Point number three my lord, ध्यान दिया जाए, इनमें से कौन सा सब्जेक्ट इसका कमजोर है। जो कमजोर है, मान लो साइंस है भाई, क्या स्ट्रेटेजी है, क्या प्लानिंग है, क्या टारगेट्स हैं, कैसे अचीव करोगे, अचीव कर लिया तो आउटकम क्या है। समझ में आया बात? ये तीन चीजें होनी चाहिए। साइंस कमजोर है, क्या स्ट्रेटेजी है, टारगेट क्या है, टारगेट मतलब समझ रहे हो, वीकली टारगेट क्या है, वीक में कितने टॉपिक करने हैं, मंथली टारगेट क्या है, ईयरली मत चले जाना भाई, पंचवर्षीय योजना नहीं चलनी है, तो वीकली और मंथली, ठीक है। डिफाइन करो आवर्स में, मैंने आपका बनाया था ऋतिक, चल रहा है ना वो, आवर्स में बांटो इसको, कितने आवर्स में इसको खत्म करना है, फिर इसको वीक में बांटो, फिर इसको मंथ में बांट के खत्म करो और फिर देखो क्या परफॉर्मेंस हुई है, ठीक है।
सेम सब सब्जेक्ट्स के लिए जो भी आपका वीक है पहले, जो स्ट्रॉन्ग है उसमें टॉपिक पे जाएँगे कि कौन सा टॉपिक वीक है, वो मैं पहले बात कर चुका हूँ। चुनाव करना है कि कौन सा विषय कमज़ोर है, काम करना हो गया। चुनाव करना है कि आपका सबसे कमज़ोर विषय क्या है और उसका भारांक परीक्षा में कितना है। आपका सबसे कमज़ोर सब्जेक्ट क्या है, उसका भारांक कितना है। अगर उसका भारांक भाई पाँच या दस है और आपको लग रहा है इसमें आपको दो तीन महीने देने, छोड़ दो। बोले, गणपति बप्पा मोरिया, नहीं करना है उसको। छोड़ दो इन द सेंस पीवाईक्यू से कंप्लीट करो, डीप डीप पढ़ाई करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि वर्थ इट नहीं है। इकोनॉमी आपका वीक है, वर्थ इट नहीं है। इंपॉर्टेंट सेगमेंट्स को देखना है। आप पूरा इकोनॉमी पढ़ोगे, क्वेश्चन नहीं आता है वहाँ से तो क्या मतलब है? पाँच क्वेश्चन के लिए इतनी मेहनत साइंस पे करो, हिस्ट्री पे करो, इकोनॉमी पे करो, करंट अफेयर पे करो, बिहार स्पेशल पे करो, इकोनॉमी पे मत करो। पॉलिटी कर सकते हो, जियोग्राफी कर सकते हो। इकोनॉमी बिहार में सिर्फ़ पूछा जाता है अलग चीज़ों से ना, तो वो देखना है। अगर वो आपका वीक सब्जेक्ट इनमें से कोई है तो चिंता का विषय है, क्योंकि सिलेक्शन खा जाएगा एक इनमें से कोई भी सब्जेक्ट आपका इनफ है। आप कोई भी सब्जेक्ट हटा दो भाई इन तीनों में से, बिहार स्पेशल चलो मान लेते हैं कि इतना बुरा नहीं होता है किसी का भी कि 20 आए तो 10 कर लेता है हर बच्चा, लेकिन अगर ये वीक है, आपने 30 हटा दिए, 30 में से आप 10 ही कर पाओगे और 20 हटाते ही आप मतलब 130 पे आ चुके हो। अब 130 में से आप कैसे 120 अटेम्प्ट करोगे? नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है ये तो। तो ये करना पड़ेगा। परीक्षा में पहले से मन बनाकर मत जाइएगा कि कितने प्रश्न हल करने हैं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये मेरा लड्डू है आपके लिए। पहले से ही मत सोच के जाना कि 130 ही करके आऊँगी या 120 ही करके आऊँगा। एग्जाम का नेचर अलग होता है। जब आप एग्जाम में बैठे तो जो मैंने स्ट्रेटेजी बताई है उस पर विश्वास करिएगा। वन गो में कितने हो रहे हैं देखिए, मैक्सिमम कोशिश करिए वहाँ तक जाएँ। अगर आपसे 70 ही बन रहे हैं, दैट मीन्स जो आपके बगल में बैठा है उससे 50 ही बन रहे हैं। तो ये ध्यान रखिएगा कि अपनी पढ़ाई पे भरोसा करना है। यूपीएससी में बावन कट ऑफ जाती थी तो इकतालीस भी गई है, है ना। तो कोई कंफर्म्ड नहीं है कि भाई आप जो है 150 का टारगेट सोचो 130 करके आऊँगा चाहे जो हो, है ना। तो वह वो नहीं करना है। आप पेपर में बैठिए, पेपर को समझिए, पढ़िए, उसके बाद स्ट्रेटेजी देखिए, जितने बन रहे हैं करके आओ, कोई समस्या वाली बात नहीं है इसमें। आपके लिए डिफिकल्ट है, सबके लिए डिफिकल्ट है, ठीक है। पहले से मन बना के कभी मत जाना, पहले से मन बना के जाओगे हमेशा गलत होगा, क्योंकि आप पेपर के नेचर से वाकिफ हो नहीं, पेपर पैटर्न चेंज हो गया, आप 130 कराए, आप पता चला कि कट ऑफ तो गई थी 80 ही, लेकिन आपने 130 किए थे तो नेगेटिव की वजह से बाहर हो गए आप लोग। तो स्ट्रेटेजी पे ट्रस्ट रखना है, स्वयं पे ट्रस्ट रखना है, और सामने जो खड़ा है एक आदमी सफेद बालों वाला, उस पर ट्रस्ट करना है, ठीक है। तो गिरते हैं सहसवार ही मैदान जंग में, वो तिफ्ल क्या गिरे जो घुटनों के बल चले। मेहनत करते रहो, सवार घुड़सवार को कहते हैं, तिफ्ल जानते हो किसको कहते हैं? उस बच्चे को कहते हैं जो नवजात होता है और घुटनों के बल चलता है। तो गिरेगा वही जो घुड़सवार है, जो युद्ध में मैदान जंग में उतरने की तैयारी लेके आया। घुटनों के बल चलता बच्चा कहाँ गिरेगा उससे ज़्यादा? तो आप बहुत आगे हैं, घुड़सवार हैं, लड़ते रहिए। जंग में आप उतर चुके हैं, जंग को जीतना बाकी है। अलाउद्दीन खिलजी की तरह चाचा का कलम कर दो सर, और जो है बन जाओ राजा। है, राजा का बेटा राजा नहीं बनेगा इस बार। ठीक है दोस्तों तो ये था आज का session. Thank you so much for watching और मैं उम्मीद करता हूँ कि आप cracknow से जुड़े रहोगे। मैं उम्मीद करता हूँ कि आठ दस लोगों को और बताओगे हमारे बारे में, इतनी मेहनत कर रहे हैं। ऑनलाइन वालों आपसे भी शिकायत है, ये ऑफलाइन वाले तो जो है यहीं मिलेंगे रोज। तो इस सेशन को शेयर करो, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ, प्लेटफॉर्म के बारे में बताओ। अच्छी लगी क्लास तो शेयर, लाइक, सब्सक्राइब ठोक दो। Thank you so much for watching, have a great day, जय हिंद।